हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। और आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं atgrade अभ्यास पुस्तिका का चैप्टर नंबर सिक्स, कक्षा 7 का गणित विषय का। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो अन्य सब्जेक्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन देखें वहां से, या फिर डायरेक्ट आप प्लेलिस्ट पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। तो आइए बच्चों शुरू करते हैं लेसन नंबर सिक्स। पाठ का नाम है त्रिभुज और उसके गुण। मैं त्रिभुज के बारे में कुछ विशेषताएं आपको बता दूं कि त्रिभुज की तीन भुजाएं होती हैं, ठीक है। कितनी भुजाएं होती हैं? तीन, इसीलिए उसका नाम रखा गया है त्रिभुज, ठीक है। भुजाएं तीन, तीन वर्टिक्स होते हैं, ठीक है, तीन एंगल होते हैं, और एंगल का जो जोड़ होता है, तीनों जोड़ों, तीनों कोणों का योग जो होता है वो होता है 180 डिग्री, ठीक है। बाह्य कोण का योग होता है 360 डिग्री। देखो बाह्य कोण की बात कर रहा हूं मैं, कोई भी आकृति हो, कोई भी बहुभुज हो, वो बाह्य कोण का योग 360 ही होगा। तो त्रिभुज के आंतरिक कोणों का योग होगा 180 डिग्री, ठीक है। यदि त्रिभुज की जो हाइट होती है ना, जो हाइट, उसी को हम परपेंडिकुलर या शीर्ष लंब भी बोल सकते हैं। तीन त्रिभुज होते हैं, याद रखना। एक तीन प्रकार के त्रिभुज हो सकते हैं दो तरीके से, दो प्रकार के वर्गीकरण करते हैं, जैसे कि भुजाओं के आधार पर, जैसे कि समद्विबाहु त्रिभुज हो गया, ठीक है, समबाहु त्रिभुज हो गया, और एक हो गया आपका विषमबाहु त्रिभुज, ठीक है। एक हो गया न्यून कोण, एक हो गया समकोण, और एक हो गया अधिक कोण, ठीक है, त्रिभुज। ओके, तो चलो आपने पुस्तक में जरूर पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो अभी क्वेश्चन करेंगे तो हम देखेंगे। इसमें x का मान आपको ज्ञात करना है, तो बच्चों x का मान कैसे ज्ञात करेंगे? तीनों कोणों का योग कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि इधर देखो, तीनों कोणों का योग क्या है, 90 और 30 कितने हो गए? 90 और 30 कितने हो गए आपके? 90 और 30 हो जाएंगे आपके 120, और प्लस एक्स बराबर हो जाएगा 180, ठीक है। तो बस बराबर हो जाएगा 180। तो आप इसमें से अब इसको सॉल्व कर लें, क्या कि 20 इधर है, माइनस हो जाएगा, 180 में 60 बचेगा। अच्छा, आप इस तरीके से भी कर सकते हैं जैसा इधर लिखा हुआ है। एबीसी की सभी भुजाएं एक शीर्ष लिखिए, तो एबीसी की सभी भुजाएं जो हैं ये हो जाएंगी ए भुजा ए बी, बी सी और सी ई, सी बी सी, ठीक है, सी ए, और शीर्ष हो जाएंगे ए बी सी यानी वर्टिक्स। अगला क्वेश्चन है कि किसी त्रिभुज में शीर्ष लंब को आकृति बनाकर प्रदर्शित करना है। तो देखो यहाँ पर जो शीर्ष लंब है ना, तो ये जो शीर्ष लंब है आपका, तो आकृति बनाकर प्रदर्शित करेंगे तो रेखाखंड ए एल त्रिभुज का शीर्ष लंब है। अगला है आकृति खींचकर पुष्टि कीजिए कि एक समद्विबाहु त्रिभुज में एक शीर्ष लंब एवं मध्य का एक ही रेखाखंड हो सकता है। तो देखो बच्चों, यहाँ मैंने चित्र बनाया है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि दिए गए ट्रायंगल एबीसी में ए बी बराबर ए सी है इसकी मध्यिका और शीर्षलंब दोनों खींचते हैं तो दोनों एक ही बिंदु पर मिलते हैं, यानी जो ए एल है इसकी मध्यिका और शीर्षलंब है। एक्स का मान कैसे निकालेंगे? त्रिभुज के बाह्य कोणों का जो बाह्य कोण होता है है ना, वो अंतः कोणों के सम्मुख का योग होता है। तो बस इधर को इसको हम दोनों को जोड़ देंगे तो एक्स निकल आएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। पेज नंबर है सिक्सटी फाइव। एक त्रिभुज का कोण है एक अस्सी डिग्री तथा शेष दोनों कोण बराबर हैं, तो, तो, तो तीनों कोण हो गए, तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी हो गया। अब x plus x क्योंकि जो बराबर है इसलिए पहले x plus x रख दिया तो टू एक्स हो जाएंगे, तो अस्सी प्लस टू एक्स बराबर हो जाएगी एक सौ अस्सी, तो अस्सी इधर माइनस कर देंगे हम तो टू एक्स बराबर अस्सी, एक सौ अस्सी में से अस्सी माइनस करेंगे सौ बचेगा, टू एक्स बराबर सौ, तो एक्स बराबर जो है पचास डिग्री होगा। तो प्रत्येक पचास डिग्री का होगा प्रत्येक कोण। एक त्रिभुज की दो भुजाओं की माप बारह सेंटीमीटर और पंद्रह सेंटीमीटर है, इसकी तीसरी भुजा की माप किन दो मापों के बीच में होनी चाहिए? तो देखो बच्चों, त्रिभुज की दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से अधिक होता है, जैसे कि इन दोनों को जोड़ेंगे तो वो जो तीसरी भुजा होगी वो इसका जोड़ जो है अधिक होगा। ठीक है, देखो अधिक होता है, अतः तीसरी भुजा बारह प्लस पंद्रह बराबर सत्ताईस सेंटीमीटर से कम हो गई। ठीक है, क्योंकि इन दोनों का जो जोड़ है वो अधिक होगा। तीसरी भुजा जो उनका अंतर है उससे ज़्यादा होगा, तो अंतर कितना है पंद्रह बजे तीन, तीन से ज़्यादा, तो तीसरी भुजा तीन से बड़ी होनी चाहिए और सत्ताईस सेंटीमीटर से छोटी होनी चाहिए। एक त्रिभुज की भुजाएं तीन, चार और पाँच सेंटीमीटर हैं, निर्धारित कीजिए कि क्या एक समकोण है। पाइथागोरस थ्योरम में इसको पुट करिए, यदि प्रूव होता है, जैसे कि तीन स्क्वायर बराबर नौ, चार स्क्वायर सोलह, पाँच स्क्वायर पच्चीस, तो तीन स्क्वायर प्लस चार स्क्वायर बराबर पाँच स्क्वायर, तो था एक समकोण है। अब पाँच स्क्वायर मैंने इधर क्यों लिख गया, क्योंकि समकोण में एक्चुअली जो कर्ण होता है, जो कर्ण यानी हाइपोटेनियस, वो बड़ा, जो बड़ा होता है, तो बड़ा को हमने इसीलिए इधर लिया है। चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट पेज है कि एक पेड़ भूमि से पाँच मीटर की ऊंचाई पर टूट जाता है। यहाँ तो पाँच मीटर है, फिर इधर से वो टूट गया। ठीक है, तो यहाँ से जो उसका टच होता है ना, जो सबसे ऊपरी सिरा, वो बारह मीटर है आधार धरातल पर। ठीक है, जहाँ से वो टूटा है, तो मान रख दिया मैंने, ये बारह है, ये पाँच है, इसका मान पता नहीं है, तो पाइथागोरस थ्योरम लगा लूँ, यानी जो कर्ण है ना ये वाला, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू पाँच स्क्वायर, यानी कि बेस स्क्वायर और परपेंडिकुलर स्क्वायर। ठीक है, तो इसको सॉल्व करें, तो पाँच स्क्वायर मतलब पच्चीस और बारह स्क्वायर मतलब एक सौ चवालीस, तो आप एक सौ उनहत्तर आ जाएगा। एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ उनहत्तर, तो एक्स बराबर तेरह आ जाएगा। अब मैंने पहले ही बताया कि पेड़ की पूरी ऊंचाई हो जाएगी five centimetre plus x centimetre, x A वाले हिस्सा। ठीक है, क्योंकि ये एक्चुअली में ये पहले ऐसा खड़ा हुआ था पेड़। ठीक है, तो इसको हम प्लस करेंगे तो अठारह सेंटीमीटर जो है इसकी हाइट ऊंचाई आ जाएगी। और लास्ट क्वेश्चन है कि कोई त्रिभुज है एक दो एक के अनुपात में है, तो उन तीनों को जोड़ देंगे, एक दो एक, तो आ जाएगा आपका चार एक्स बराबर एक सौ अस्सी, तो एक्स बराबर आ जाएगा पैंतालीस।
कोण इस प्रकार होंगे 45 डिग्री 90 डिग्री और 45 डिग्री। त्रिभुज का वर्गीकरण त्रिभुज भुजाओं के आधार पर समद्विबाहु त्रिभुज, कोणों के आधार पर समकोण त्रिभुज। ठीक है, ये जो त्रिभुज है क्योंकि इसकी दो भुजाएं बराबर है इसलिए समद्विबाहु त्रिभुज हो गया, और इसमें एक 90 का एंगल बनना है इसलिए समकोण त्रिभुज हो गया। ठीक है, तो इस तरह से आपके ये चैप्टर जो होता है कंप्लीट। आई होप कि आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो आपके डिस्क्रिप्शन में लिंक है प्लेलिस्ट की, वहां से जाकर देखें। Take care.